दोस्तों स्वागत आपका अपनी यूट्यूब चैनल आधर किलासिस में दोस्तों आज है 10 मार्च 2024 इस वीडियो में कवर करने बाले हैं करन्ट अफेर के बहुत important questions जो आपके आने वाली परिक्षाओं के लिए बहुत जादा important role निभाएंगे आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए बहुत जादा important रहेगी और जितनी भी आपकी परिक्षाओं होती हैं उसमें जो है इसी तरीके के questions पूछे जाते हैं तो questions को जल्दी से cover करते हैं सबसे पहला question है किसने प्रख्यात लेखी का और Infosys Foundation की अध्यक्स सुधा मूर्ती को राज्य सवा सांसत के लिए मनोनीत किया है तो ये किया है दुरुपती मुर्वू ठीक है next question करते है question number 2 राष्टिय अभी लेखा गार ने अपना कौन सा इस्थापना दिवस मनाया है तो ये मनाया है 134 वा दिवस ठीक है राष्टिय अभी लेखा गार ने next question करते है किस केंद्रिय मंतरी ने दिल्ली में किर्शी Integrated Command and Control Center का उधगाटन किया है तो किया है अरजुन मुंडा ने option number C हो जाएगा इसका answer दोस्तो इसी तरीके के अगर आप और भी notification चाहते हैं regular पाने के लिए तो हमारे चैनल को subscribe करिएगा क्योंकि इससे आने वाले जितने भी important notifications होते हैं ठेक है जो आपके आने वाली परिक्षों के लिए बहुत जादा important रहेंगे तो वो सभी आपके पास में पहुच जाएंगे अगला question है भारत के 75 वे उपलक्ष में पिशत्तरवे वर्स के उपलक्ष में हमारा सम्मान अभियान कारे करम राजिस्थान के किस सहर में आयोजित किया गया है तो ये किया गया है वाई B का नेर में option number D इसका answer सही हो जाएगा next question करते हैं करनाटक की राजधानी क्या में भारत की पहली driverless train की सुरुवात की है very very important question है क्योंकि ये question जो है आपके जैसे भी अभी आपने देखा होगा railway की जो vacancy चलनी है जितने भी आपके ये exam है ठीक है उसमें जो है 100% ये question आपको देखने को मिलेगा और भी परिक्षाओं में देखने को ये मिल सकता है लेकिन railway में तो आप पक्का मान के चलो तो करनाटक की जो राजधानी है क्या है बैंगलूरू अगर आप को ये भी नहीं पता तो ये पता होता तो answer टिक कर सकते दे लेकिन suppose करो कि ये नहीं आएगा अगर ये ही आएगा तो आपको याद रखना है बैंगलूरू ठीक है किसको परतिष्ट खस्रा और रुबैला चेंपियन वैस्बिक पुरुसकार से सम्मानित किया गया है तो वो किया गया है भारत को ठीक है Next question करते हैं, किसने इस्थान्य मुद्राओं के उपियोग को बड़ावा देने के लिए इंडोनेशिया बैंक के साथ समझोधा किया है, तो वो किया है वही, Reserve Bank of India यानि RBI option number A, इसका अंसर सही हो जाएगा Next question करते हैं, हाली में कहां बिक्सित भार्द अंबैस्टर आर्टिस्ट बर्कशॉप दोजार चोबिस का आयोजन किया जाएगा तो ये किया जाएगा राजिस थान में, तो option number इसका हो जाएगा, D answer सही हो जाएगा Next question करते हैं, केंदर सरकार ने India AI Mission यानि India AI Mission के लिए कितने करोड रुपे का बजट मंजूर किया है, तो वो किया है, 10,372 करोड रुपे, option number 20 का अंसर सही हो जाएगा Next question करते हैं, किस दिना को सन्युक्त अभ्यास C Defenders 2024 का आयोजन किया गया है, तो ये किया गया है, 10 मार्च 2024 को Next question, अगला question जो है, very very important है, इस questions को जो है, आप अच्छे से read कर लीजेगा, ठीक है, क्योंकि ये question जो है, आपके परिक्षाओं में पूछा जाएगा, और 100% पूछने की संभावने इस question की Question है, किस केंद्री मंतरी ने इकिसान उपज निधी का अनावरण किया है, तो ये किया है वई, प्यूस गोयल ने, option number D इसका अंसर सही हो जाएगा, next question करते हैं, किसने पांचवे राश्टिय युबा संसद महोसब 2024 में पृथम पूरुसकार जीता है, तो ये जीता है, option number C, यतिन भासकर दुगल, ठीक है, दोस्तों, अब करते हैं, 10 अप्रैल 2024 की एक छोटी सी quiz, और answer लगाना है आपको comment box में, और इसके बाद जो है, आपको PDF जो है, आपको free में provide कराए जाएगी, तो आप PDF को भी आप download कर लीजेगा, इसके बीडियो को description में जाकर, तो कोशन है, म कोड़ी दिर पहले, क्योंकि fill in the blanks के भी question जो है, आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि परिक्षाओं का जैसे जैसे pattern change हो रहा है, तो वो अपने questions change कर रहा है, मनिपूर की राजधानी है, इमफॉल, तो option number D, इसका answer सही हो जाएगा, next question करते है, नरेश कुमार, इसलामिक ग नरेश कुमार, next question, हाली में किन दो देशों के बीच सैन्य सहायता समझोता हुआ है, तो ये हुआ है, option number A, इसका answer सही हो जाएगा, चीन और मालदीब, ठीक है, चीन और मालदीब के बीच में सैन्य सहायता समझोता हुआ है, next question, हाली में कहां के, मांजूली, मुखोटे और पांडूली भी पैंटिंग को GI टैक का दरजा मिला है, तो ये मिला है वई, ये है, D, option number इसका हो जाएगा, D answer, सही हो जाएगा, ठीक है दोस्तो, next question करते है, किस space company ने प्रदूशन, कारी, तेल और गैस साइटों की निगरानी के लिए methane set launch किया है, तो ये किया है, space X ने, तो option number इसका हो जाएगा, C, very very important question है, इसको अच्छे से read कर लिजेगा, next question, हाली में, मिसर ने अपनी मुद्रा का, अब मूलियन किया है, तो ये किया है वई, ये, ऐसे हो जाएगा, ठीक है, ये, मिसर ने किया है, तो option number इसका, D answer, सही हो जाएगा, तो दोस्तो, आज के लिए तना ही, जैसी आप PDF डाउनलोड करोगे, तो आपको नीचे ये, पीच के questions के answer दिखाई देंगे, आप यहाँ से questions के, अपने answer जो, write करना, कि कितने questions मेरे write है, और कितने हैं, अब मेरे negative गया है, वहाँ से अपना score चेक करना, ठीक है, तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट करने हैं, तो please चैनल को subscribe जरूर करना, और अगर आपने, आपको ये वीडियो पसंद आई है, तो please वीडियो को ज़्याद ज्याद लाइक करना, share जरूर करना, ताकि आने वाले उन सभी बच्चों का फायदा हो जाए, जो current affair की तैयारी कर रहे हैं, या अपने exam में, अच्छे नम्मर् कालिफाई करना, चाहता है, तो मिलता है नेक्स्टी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्काल, धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू,